जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज हम आपको एक ऐसी हॉस्पिटैलिटी के बारे में बताने वाले हैं जिसका नाम है BARBEQUE NATIONS HOSPITALITY। देखिए, ये एक फूड चेन है। यहाँ पे ये करते क्या है, आपको एक थाली प्रोवाइड कराते हैं जिसमें बहुत सारे तरीके से वेज और नॉन वेज अलग अलग टाइप का फूड्स होते हैं। तो अगर आप वेज थाली लेते हैं तो केवल आपको वेज में जो भी खाना है आपको वो सारे खाने आपको प्रोवाइड करा दिए जाते हैं जो भी इनके पास मेनू में होते हैं। और अगर आप नॉनवेज लेते हैं तो नॉनवेज में भी जो इनके पास अलग अलग वैरायटी, वो सारी वैरायटी आपको प्रोवाइड करा दी जाती है BARBEQUE NATION HOSPITALITY के थ्रू। और इसका एक फिक्स चार्ज होता है 700 से आठ सौ रुपये का ये चार्ज लेते हैं। तो केवल 700 या 800 रुपये देकर आपको जो भी खाना है, मतलब आप समझिए कि बफे लगा हुआ है, आपको जो पसंद है वो आप मंगा के, और जितना खाना है उसकी क्वांटिटी फिक्स नहीं होती है, आपको जितना खाना उतना आप इसमें खा सकते हैं। अगर आप किसी और क्यू एस आर चेन में जाएंगे, जैसे वेस्ट लाइफ में जा रहे हैं, सफायर फूड में जा रहे हैं, देवयानी में जा रहे हैं, आपको पिज्जा खाना है, बर्गर खाना है, तो आप जो चार्ज देंगे उतना ही आपको क्वांटिटी मिलेगा। लेकिन इसमें क्या है कि अगर आप 700 से 800 रुपया दे दिए तो आपको जो भी खाना और जितनी क्वांटिटी खानी है, क्वांटिटी की कोई होती नहीं है, आपको जितना खाना वो सारी चीज़ें आपको मिलती रहती है। तो अगर हम BARBEQUE NATIONS के अगर हम यहाँ पे वेबसाइट्स पे देखें तो कुछ इस टाइप का इनका वेबसाइट्स है। और जनरली ये वेज की जगह तो नॉन वेज वाली चीज़ें आपको देखने को मिलती है। तो कुछ इस तरीके से आपको प्रोवाइड किया कर दिया जाता है। और आपको जितना खाना बार बार आप अगर आप मंगाएंगे तो ये देते रहते हैं, ऐसा नहीं कि मना कर देंगे आपको कि हाँ केवल एक बार दिया गया इसके बाद बार बार नहीं दिया जा सकता। एक तरीके से आप मान के चलिए कि आप 700 या 800 रुपया देकर आप अपने जो भी खाने हैं और जितना भी खाना है, क्वांटिटी मैटर नहीं करती है, आप खा सकते हैं। अगर हम यहाँ पे यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आप इस तरीके से इनका एक इनके वेबसाइट्स पे दिखा रहा है कि आप क्या करिए कि डे और टाइम सेट कर लीजिए और आप जो सीट्स हैं वो रिजर्व कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पे लोकेशंस में देखें तो अगर हम यहाँ पे लोकेशंस में वाराणसी डाल देते हैं, क्योंकि मैं वाराणसी का रहने वाला हूँ, तो यहाँ पे वाराणसी कर दिया तो वाराणसी में जेएसबी मॉल है वहाँ पे दिखा रहा है। तो आज सिक्स डेट है, तो अगर हम टुडे का टाइमिंग ले और लंच और डिनर, ये दो टाइमिंग होता है इनके पास, तो अगर हम डिनर का टाइमिंग ले ले तो लगभग डिनर की टाइमिंग ये छः बजे के करीब से ये दिखाते हैं। और डिनर के टाइम पे अगर हम लोग करेंगे तो लगभग ये छः बजे के करीब आपको दिखाते हैं। अगर हम सिक्स पी एम डाल देते हैं यहाँ पे सिक्स पी एम, तो यहाँ पे ये दिखा नहीं रहा, लेकिन अगर ये सिक्स पी एम दिखाता है, लॉगिन करना पड़ेगा आपको। अगर आप लॉगिन करके देखेंगे तो आपको ये दिखाएगा। तो ये एग्जैक्टली कैसे काम करता है और क्या ये इस सेक्टर में पैसे लगाकर हम इन्वेस्ट करके क्या हम अच्छा खासा पैसा जनरेट कर सकते हैं, मेन हमको इससे मतलब है। चाहे कितनी भी अच्छी वेबसाइट हो, चाहे कितना भी अच्छा इनका फूड हो, वो फूड पैसा भी जनरेट करता है कि नहीं करता, ये बहुत काम की बात है। तो करंट में देखा जाए तो इस कंपनी का जो मार्केट कैप है वो लगभग 2700 करोड़ का मार्केट कैप है। तो दो ढाई हज़ार करोड़ का मार्केट कैप बहुत ज़्यादा नहीं होता है। धीरे धीरे जब ये कंपनी बहुत ज़्यादा ग्रो करेगी, हर डिस्ट्रिक्ट हर स्टेट में पहुंच जाएगी। और साथ ही साथ साथ अगर ये India बेस्ड कंपनी न रह के फॉरेन में भी अगर इनका इन्वेस्टमेंट होता है, देखिए आप जैसे ये अ, India और यहाँ पे यूएई और दो तीन जो कंट्री है वहाँ पे भी ये काम करती है, India के साथ साथ यूएई में और शायद एक और कोई कंट्री है जहाँ पे ये अपने हॉस्पिटैलिटी को प्रोवाइड कराती है। तो कंपनी का स्टॉक भी 110 का चल रहा है और इंडस्ट्री पे 32.3 का है, तो अपने इंडस्ट्री पी से तीन गुना महँगी दिखाई दे रही है। इंट्रिंसिक वैल्यू 138 का और ये 715 का चल रहा है, तो इस तरीके से ये भी तभी भी इंट्रिंसिक वैल्यू पे भी महँगी दिखाई दे रही है। कंपनी का रोज थ्री का है और आरओई जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो निगेटिव दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर हम कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट देखें तो कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट हमको बहुत कुछ बताएगा। जैसे मार्च 2020 में कंपनी 190 करोड़ का सेल करती थी, जून में कोविड आ गया, कोविड की वजह से सेल्स एकदम इनकी हॉस्पिटैलिटी पूरी बंद थी, इसलिए कोई सेल्स ही नहीं हुआ। 9 करोड़ का सेल्स दिखाई दिया दे रहा हमको, लेकिन कोई भी सेल्स न के बराबर है ये। क्यों? क्योंकि जब कोविड के टाइम पे सारी चीज़ें बंद थी तो ये कहाँ से उस चीज़ों को प्रोवाइड कर पाएंगे। सितंबर 2020 में थोड़ा सा ओपन हुआ रहा होगा उस टाइम पे कोविड की वजह से, तो यहाँ पे 76 करोड़ का, लेकिन दिसंबर 2020 तक लगभग सब ओपन हो गया था, तो यहाँ पे एक सौ चौरानवे करोड़ का, मार्च 2021 से 226 करोड़ का, जून 2021 में फिर से 101 करोड़ का यहाँ दिखाई दे रहा है, सितंबर में 220, ये बढ़ते बढ़ते अब दिसंबर 2022 तक 328 करोड़ का। अगर हम लास्ट के चार क्वार्टर देखें, जो कि हमें लास्ट के चार क्वार्टर पांच क्वार्टर सही डाटा प्रोवाइड करेंगे, अगर आप समझ सकते हैं कि कोई भी क्यूएसआर चेन है जो केवल कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ था यह बिजनेस, लेकिन अभी भी देखिए हम लोग लास्ट के चार पांच क्वार्टर देखें तो लास्ट के चार पांच क्वार्टर में हमको क्या देखने को मिलता है कि लास्ट के चार पांच क्वार्टर में कंपनी लगातार 220, दो सौ छियासी, दो सौ इक्यावन, तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ अट्ठाईस, यानी 220 से 320 यानी 100 करोड़ का बेनिफिट आपको सितंबर 21 से लेकर यानी नेक्स्ट दिसंबर 22 में देखने को मिल रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 18, 19, 20 परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कंपनी का है, जो कि लगातार वो कंपनी इसको मेंटेन किए हुए है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो जो कंपनी तीन करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करती थी, जो कि पहले तो निगेटिव नेट प्रॉफिट था, लेकिन पॉजिटिव आए तीन करोड़, फिर तीन करोड़ से चौदह करोड़, सोलह करोड़, अभी सात करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है कंपनी में। तो अगर सात करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है, तीन सौ करोड़ का बिजनेस करके सात करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अगर ये अट्ठारह से बीस परसेंट का हो जाएगा, तो आप ये मान के चलिए कि कंपनी अगर तीन सौ करोड़ का बिजनेस कर रही है तो उसका लगभग आप मान के चलिए कि पाँच परसेंट छः परसेंट का उसको नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है यहाँ पे। अगर हम ईयरली डाटा देखें इस कंपनी का, तो ईयरली डाटा हमको ये बता, अगर हम ईयरली डाटा देखें तो ईयरली डाटा हमको देखने को मिला कि मार्च 2020 में कंपनी 817 करोड़, फिर 21 में 500, फिर 800 और अभी यहाँ पे देखिए ह्यूज ग्रोथ देखने को मिल रहा है, लगभग 1200 करोड़ की कंपनी सेल कर रही है। 1200 करोड़ की सेल पे अभी पिछले आप देखिए कभी भी ये पॉजिटिव थी नहीं, यह जनरली निगेटिव रिटर्न जनरेट कर रही थी, लेकिन अब ये कंपनी पॉजिटिव रिटर्न भी जनरेट करने लगी है। 20 परसेंट के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पे कंपनी काम कर रही है और लगभग 30 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है।
तो हज़ार बारह सौ करोड़ का अगर कंपनी सेल्स कर रही है और तीस परसेंट का नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है तो कंपनी कहीं से भी खराब नहीं है क्यूएसआर चेन में, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में। अभी ये धीरे धीरे जब इसका अपने स्टोर्स बढ़ाएंगे, ठीक है, जैसे अपने स्टोर्स बढ़ाएंगे तो उनसे नेट प्रॉफिट ज़्यादा इनको ही ग्रो करने को मिलेगा। और मैंने इनके हॉस्पिटैलिटी यूज किया हुआ है, ठीक है, मैं थोड़ा बायस्ड हूँ इस, अ, अ, शेयर पे, BARBEQUE Nation Hospitality पे, क्योंकि मैंने इनके, अ, प्रोडक्ट यूज़ किया और मेरे को तो बहुत अच्छा लगा। अगर आप भी कभी आपके शहर में BARBEQUE Nation Hospitality तो आप जाइए, यूज़ करिए, आपको अच्छा लगेगा इनकी हॉस्पिटैलिटी, क्योंकि आप सात सौ आठ सौ रुपये देकर आप भरपेट खाना खाने को मिलता है और आप अलग-अलग वैरायटी के खाना खाने को मिलता है, आपको अलग से उसका चार्ज देने को नहीं रहता है। अगर हम कंपनी के, अ, बैलेंस शीट्स को देखें तो कंपनी का अगर हम यहाँ पे, अ, अगर हम कंपनी का यहाँ पे बैलेंस शीट देखें तो बैलेंस शीट में रिजर्व देखें कंपनी का, तो जो हज़ार करोड़ का रिजर्व था 2016 में, वो 2020 में माइनस आठ करोड़ हो गया, क्योंकि रिजर्व कहाँ बचेगा। कंपनी भाई, उम, अपने कस्टमर को, अपने जो कर्मचारी उनको, एम्प्लॉय को तो अपना पैसा तो देगी, लेकिन बिजनेस तो चल नहीं रहा था उस टाइम पे। लेकिन बिजनेस धीरे धीरे ग्रो हुआ और आप देखेंगे कि जो रिजर्व था वो बढ़ना स्टार्ट हुआ और अभी तीन सौ छियासी करोड़ का रिजर्व है, हाईएस्ट रिजर्व है। कंपनी के पास बोरोइंग भी होगा ही होगा, क्योंकि जब कंपनी ग्रो करती है, छोटी कंपनी होती है और ग्रोइंग में रहती है, नए नए शॉप्स ओपन होते हैं, नए नए BARBEQUE Nations की जगह जगह हॉस्पिटैलिटी ओपन होती है, तो भाई कॉस्ट बोरोइंग तो रहेगा ही रहेगा। अभी कंपनी के पास छह सौ पैंसठ करोड़ की बोरोइंग दिखाई दे रही है, धीरे धीरे ये खत्म हो जाएगा। देखिए सी डब्ल्यू I P मतलब जो work capital work in progress है, वो कैपिटल लगाया जा रहा है बार बार, यहाँ इक्कीस करोड़ पच्चीस करोड़ का जो, अ, कॉर्पोरेट, अ, कैपिटल लगाया जा रहा है, छः करोड़ ग्यारह करोड़ सोलह करोड़, और ये धीरे धीरे फिक्स एसेट्स में ऐड हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वार्टर का जो रिजल्ट आएगा आप ये देखेंगे कि जो नौ सौ तिरसठ करोड़ का फिक्स एसेट दिख रहा है वो हज़ार करोड़ के ऊपर बढ़ जाएगा, क्योंकि इनके जो सेक्टर नए नए, अ, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर ओपन होंगे उससे इनको बेनिफिट्स मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखें तो कंपनी के पास 33.78 पॉइंट परसेंट प्रमोटर्स के हाथ में है। एफ आईज भी लगातार अपने प्रोडक्ट को बढ़ा रहा है। अगर जून 2021 से अब तक का कंपेयर करें दिसंबर 2022 तक का, तो 35% का जो प्रमोटर के पास था वो घट के 33% हो गया, 9% एफ आईज के पास था जो बढ़ के 17% हो गया, 16% डी आईज के पास था जो बढ़ के 26% का हो गया, और 38% आम पब्लिक के पास था जो घट के 22% हो गया। तो इस प्रमोटर होल्डिंग को देखकर आपको एक चीज तो समझ में आ रहा है कि मैक्सिमम जो प्रमोट, अ, जो स्टॉक्स है वो बड़े लोगों के हाथ में और लगातार वो अपना स्टेक्स बढ़ाते जा रहे हैं। जून 2021 से अब तक का अगर आप डाटा निकाल के देखेंगे तो लगातार उनके स्टेक्स क्या होते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, लगातार उनके स्टेक्स बढ़ते जा रहे हैं। और इस कंपनी में जुबिलेंट फूडवर्क्स, जो आप जुबिलेंट फूडवर्क्स का नाम आपने सुना होगा, तो जुबिलेंट जो, अ, आपको डोमिनोज का पिज्जा देती है, वो कंपनी भी इस कंपनी में 9.72% का जो स्टेक्स था वो होल्ड करती थी, एक टाइम पे 9.38 हो गया था, तो अभी 9.37 परसेंट का स्टेक्स होल्ड कर रही है, जो कि बहुत बड़ी बात है। और भी बहुत सारे आप यहाँ पे नाम देख सकते हैं, ये सारे इसमें प्रमोटर्स आशीष कचोलिया के पास भी आप देखेंगे 1.43 परसेंट का स्टेक्स देखने को मिल रहा है आशीष कचौलिया के पास में, जो कि एक अच्छे खासे इन्वेस्टर्स हैं। अगर हम आशीष कचौलिया को देखें तो उनके पास बहुत सारी कंपनी, जैसे लिखता इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है, आदित्य विजन करके कंपनी है, राघव प्रोडक्ट है, अग्रवाल है, बेस्ट एग्रो लाइफ है, मास्टेक है। तो ये एक इन्वेस्टर्स है और ये ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं जिनमें उनको अच्छा खासा रिटर्न, एडीएफ फूड्स आप देख सकते हैं, एडीएफ फूड्स भी है इनके पास में, तो जिसमें अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करके देने की मादा रखता वैसी कंपनी में ये इन्वेस्ट करती हैं। और इनका 1.43 परसेंट का स्टेक्स किसमें है, BARBEQUE NATIONS में। अगर आप इसकी हॉस्पिटैलिटी यूज करेंगे तो आपको भी ये कंपनी जरूर पसंद में आएगी। तो एक तरीके से हमें समझ में आया कि कंपनी अब जो निगेटिव रिटर्न जनरेट करती थी वहां से पॉजिटिव रिटर्न जनरेट करने लगी है। कंपनी लगभग हजार करोड़ का बिजनेस भी कर रही है और लगभग 30 से 40 करोड़ का नेट प्रॉफिट 20 परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पे जनरेट कर रही है। जैसे जैसे नए नए शॉप्स ओपन होंगे आप ये चीज़ देखेंगे कि इसका जो नेट प्रॉफिट मार्जिन है वो धीरे धीरे बढ़ता रहेगा, इनके नेट प्रॉफिट मार्जिन। और जैसे ही गर्मी की छुट्टी होगी, ऐसे जो जो देखिए फूड सर्विस के सेक्टर है जो आपको सीधे कस्टमर से रिलेटेड होता है, तो कस्टमर और ये इनके जो शॉप्स होते हैं वैसा नहीं कि कहीं पे भी ओपन होते हैं, जनरली मॉल में ओपन होते हैं, जैसे मूवी मॉल हो गया या फिर कोई शॉपिंग मॉल हो गया, शॉपिंग मॉल में ही इनके आ, जो प्रो जो इनकी हॉस्पिटैलिटी है वो ओपन रहती है, हर जगह इनके हॉस्पिटैलिटी ओपन नहीं रहती है। अगर हम इनको देखें तो ये वेल डाइवर्सिफाइड है, इनका पैन इंडिया प्रेजेंस है, लगभग 21 न्यू रेस्टोरेंट ये 29 और 20 में ये ओपन किए हैं। लगभग 150 रेस्टोरेंट इनके पास लगभग 2020 तक था इनके पास 77 सिटीज में। साथ ही साथ 6 इनके पास रेस्टोरेंट है international market of Middle East of Malaysia, Malaysia में और मिडल ईस्ट में इनके पास लगभग 6 रेस्टोरेंट है। तो एक तरीके से आप देखिए ये India के बाहर भी अपना प्रेजेंस बनाए रखना चाहते हैं और धीरे धीरे जब कंपनी के पास पैसा आएगा ना तो वो बड़ी और अलग अलग जगह पे अपनी जो शॉप्स है वो ओपन होगा और उसका जो बेनिफिट्स है shareholders को देखने को मिलेगा। अगर हम इसके टेक्निकल चार्ट देखें, BARBEQUE NATIONS के टेक्निकल चार्ट देखें, तो टेक्निकली हमको ये क्या समझ में आ रहा है कि ये ये प्रेजेंट टाइम में एक बहुत ही अच्छा खासा जो इनका जो प्रेजेंट है BARBEQUE NATIONS का एक अच्छे खासे टाइम पे दिख रहा है उनका। आप यहाँ पे बी ए आर बी अब BARBEQUE NATIONS ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेता है लेकिन उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है हम लोगों को। चलिए तो हम लोग देखते हैं यहाँ पे कि इनका जो चार्ट है इस कंपनी का, उस कंपनी के चार्ट में एक चीज़ नोटिस करिए कि ये अभी जो प्राइस इसका रेंज चल रहा है, इस कंपनी के स्टॉक्स का प्राइस रेंज जो चल रहा है, यही प्राइस रेंज इसके स्टार्टिंग टाइम में जब IPO आया था उस टाइम पे भी उसका प्राइस रेंज यही था, यानी अपने ये IPO वाले प्राइस रेंज पर देखने को मिल रहा है। और कितना टाइम हो गया, अगर आप टाइम पीरियड देखेंगे तो लगभग अप्रैल 2021 में, मार्च अप्रैल 2021 में, यानी लगभग आप दो साल का टाइम पीरियड यहाँ से हो गया है, टू इयर्स का टाइम पीरियड भी हो गया है। और टू इयर्स के टाइम पीरियड में हम देख रहे हैं कि वो अपने उसी टाइम पीरियड पे देखने को मिल रहा है जो दो साल पहले था। और वहीं पे आप यहाँ पे देखेंगे कि वो यहीं पे अब क्या कर रहा है, बॉटम बनाने की कोशिश कर रहा है। अगर आप यहाँ ध्यान से देखेंगे तो कंपनी जो है वो अब यहाँ पे बॉटम बनाने की कोशिश कर रहा है और यहाँ से अब वो राउंडिंग बॉटम पैटर्न के थ्रू ऊपर जाने की कोशिश भी कर रहा है। अगर हम टेक्निकली इसको भी देखें तो अगर हम आरबी नॉक्स डिवीजन करके यहाँ पे एक टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू लग, लगाते हैं इसमें आरबी नॉक्स क्या कहता है कि अगर हम यहाँ पे आप यहाँ पे इंडिकेटर में जाके इंडिकेटर में जाके अब आरबी नॉक्स करके सर्च करेंगे तो आपको ये वाला मिलेगा रॉब बुकर नॉक्सवाइल डाइवर्जेंस, ठीक है। इसमें अगर आप एक टेक्निकल एनालिसिस है जिससे आप 50 से 60 परसेंट का रिटर्न आने वाले 6 से 7 महीनों में जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या लगाया है कि बार्स जो बैक है वो 200 रख दिया है, आरएसआई पीरियड 14 रख दिया और मोमेंटम पीरियड 20 था पहले से डिफॉल्ट वाला है तो हमने 20 ही रख दिया है। और यहाँ पे जब हम आप लगाएंगे इसको तो आप एक चीज़ का नोटिस देखेंगे कि आपको एक लाइन मिलेगा, ब्लू कलर की लाइन दिखा दे रही, कलर भी आप चेंज कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये ब्लू कलर की लाइन बोल रही है कि अगर आप इस ब्लू कलर की लाइन को ध्यान से देखिए और समझें तो जहां से ये ब्लू कलर की लाइन बनी हुई है उसी रेंज पे अगर हम इसको बाय करें, जैसे इस वाले रेंज पे अगर हम इसको बाय करें, ये वाले रेंज पर हम इसको बाय करें और जहां पे ये एंड हो रहा है वहां पे सेल करें तो हमको अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिलता है। तो इस वाले रेंज में अगर हम लोग देखें तो लगभग 134% का रिटर्न 218 डेज में देखने को मिला था। लेकिन ये कब की बात होगी, जब शेयर अपने टॉप से नीचे की तरफ हो, ऊपर की तरफ रहेगा तब नहीं, नीचे की तरफ हो, अगर आप वहां पे बाई करते हैं तो आप अच्छा खासा रिटर्न जनरेट कर सकती हैं। दूसरा अगर हम इसमें लगा दें सिंपल मूविंग एवरेज जो इंडिकेटर है, ये इंडिकेटर भी बहुत काम का है। इस, इस इंडिकेटर को भी मैं आपको समझा देता हूं कि इंडिकेटर क्या है। यहाँ पे हमने किया क्या है, जो स्मूथिंग, जो डे वाइज इंडिकेटर होता है, जो कैंडल होता है वो एक डे को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे हमने 20 डेज का, 50 डेज का और 200 डेज का थ्री लाइंस हमने ड्रॉ कर दिया। तो कलर्स भी हमने चेंज कर दिया यहाँ पे। कलर्स अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो 200 ये जो है वो 200 डेज को दिखा रहा है और ये जो है रेड लाइन वो 50 डेज को दिखा रहा है और जो ब्लू लाइन है वो 20 डेज को दिखा रहा है। तो प्रेजेंट टाइम अगर कोई भी कंपनी तीनों के नीचे हो, यानी 200 डेज, 50 डेज और 20 डेज के नीचे मिल रही हो, तो अगर आप वहां पे बाई करती हैं और जस्ट यही चीज उल्टा जब हो जाएगा, जैसे अगर हम प्रीवियस में भी अगर कहीं आपको दिखाएं कि ऐसा कुछ हुआ हो। अब ये 200 डेज़ वाला डाटा कुछ ही दिन से बना, क्योंकि कंपनी बहुत पुरानी लिस्टेड नहीं है, इसलिए आपको ऐसा देखने को मिल रहा है। अगर आप इसका जस्ट अपोजिट यहाँ पे अभी देखने को नहीं मिल रहा, लेकिन अगर आप ऐसे बाई करते हैं कि 200 डेज सबसे ऊपर 50 डेज और फिर 20 डेज के मूविंग एवरेज पे आपको मिलता है, तो ये स्ट्रॉन्ग बाई जोन होता है, ठीक है, ये स्ट्रॉन्ग बाइंग जोन होता है। अगर आप इस टाइम पे बाई करते हैं तो आपको आने वाले कुछ लगभग मान के चलिए वन ईयर के अंदर अंदर आपको 50 से 60 परसेंट का रिटर्न जनरली देखने को मिल जाता है। अब देखिए, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं कि आप इसको बाई करिए या सेल करिए, अपने ड्यू डिलीजेंस के हिसाब से आप कभी, मैं तो कहूँगा कि आप इस कंपनी के शेयर्स को बाई करने से पहले एक बार आप BARBEQUE Nation की हॉस्पिटैलिटी जरूर यूज करिए, उसके बाद आपको ये लगेगा कि ये कंपनी प्रॉफिट जनरेट कर सकती है या नहीं कर सकती है, आप खुद ही ड्यू डिलीजेंस अपना यूज कर पाएंगे। तो अगर हम देखें तो ये टॉप से कितना डाउन है, टॉप इसने बनाया था इस रेंज पे और वहां से लेके यहां तक की अगर हम प्राइस करें तो लगभग 62% हमको डाउन दिखाई दे रहा है। तो लगभग अभी इस कंपनी का जो प्राइस रेंज चल रहा है, मैं आपको एक स्ट्रेंथ स्ट्रेट मतलब एक अच्छी चीज़ बताने जा रहा हूं कि इस कंपनी का जो प्राइस चल रहा है सात सौ पंद्रह रुपया, लगभग आपको सात सौ रुपया आठ सौ रुपये के बीच में इनकी एक थाली भी प्रोवाइड होती है। तो आप ये समझ जाइए कि आप हर महीने एक बार अगर आप इसको एस I P mode में बाई करते हैं तो आप ये समझिए कि हर महीने आप एक थाली आप यहाँ पे जाते हैं BARBEQUE Nation में अपने और अपने परिवार के साथ, तो आप एक या दो स्टॉक्स अगर आप डेली भी मतलब मंथली भी आप इसको बाई करते हैं और लॉन्ग टर्म में साल दो साल तक आप इसको रखते हैं तो आप ये, क्योंकि ये देखिए कंपनी एक दो दिन में आपको रिटर्न जनरेट करके तो नहीं देगी, लेकिन ये कंपनी ऐसी है जो आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करके दे सकती है, ऐसा मेरे को लगता है। और कंपनी अपने IPO प्राइस पे है और IPO प्राइस 2021 वाला है, अप्रैल 2021 में। और अप्रैल 2021 का अगर हम डाटा देखें, यहाँ पे अप्रैल 2021 का अगर हम लोग डाटा देखें तो उस टाइम पे, मतलब मार्च 2021 अप्रैल 2021 में डाटा, तो उस टाइम पे कंपनी का जो सेल्स था केवल 500 करोड़ का सेल्स था। 500 करोड़ के सेल्स पे कंपनी बानवे करोड़ का लॉस जनरेट करती थी। आप समझिए कि जो 700 रुपया प्राइस आपको देखने को मिल रहा है उस टाइम पे कंपनी 500 करोड़ का सेल करके 90 करोड़ का, 80-90 करोड़ का लॉस जनरेट करती थी। वहां से कंपनी डबल हो गई है, यानी 2021 से 2022 आप सोचिए दो साल में कंपनी का सेल्स डबल हो गया और नेट प्रॉफिट भी डबल हो गया। भाई अब माइनस नब्बे करोड़ था, अभी पॉजिटिव में 31 करोड़ है, तो डबल क्या आप जितना भी इसको जनरेट कर सकते हैं, जितना मान सकते हो उतना मान लीजिए। तो यहाँ से नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा ग्रो हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो आठ नौ परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था, बढ़ के बीस परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जनरेट हो गया। तो अगर कंपनी का प्राइस, कंपनी का सेल्स डबल हो गया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन तीन गुना हो गया है, नेट प्रॉफिट मार्जिन को आप कितना मल्टीपल करेंगे, अगर पहले से निगेटिव था तो निगेटिव टू पॉजिटिव कन्वर्ट करने में आप बहुत ज़्यादा मल्टीपल हो जाता है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा ग्रो यहाँ देखने को मिल रहा है। तो अगर ये ग्रो लगातार इसी तरह कंटिन्यूअस बना रहता है तो आप समझिए कि शेयर प्राइस क्यों ऊपर नहीं जाएगा, उसका कोई रीज़न ही नहीं है कि ये ऊपर ना जाए। और मेरे को लग रहा है कि ये जो, ये जो फाउंडेशन है, ये जो मेथड है, ये एक तरीके से एक बॉटम बनाया जा रहा है। अब इस पीरियड में जहां तक रह सके, जितने दिन वो यहाँ पे रह सके, प्रमोटर जितने दिन यानी बड़े स्टॉक्स होल्डर इसको जितने दिन यहाँ पे रख सके, अदरवाइज ये यहाँ से ऊपर इसी प्राइस से ऊपर ये, अब देखिए यहाँ से नीचे गया था और यहीं से आप एक चीज़ नोटिस करिएगा, जरा ध्यान दीजिएगा, मैं आपको एक और नई चीज़ बताने वाला हूँ। ये भी एक टेक्निकल एनालिसिस का पार्ट है कि अगर आप देखेंगे डेली डाटा पे तो इस प्राइस से लेकर ये जो प्राइस रेंज निकल के आ रहा है, ये वाला प्राइस रेंज और ये वाला प्राइस रेंज, इस प्राइस से इस प्राइस के बीच में अगर हम गैप देखें तो कितने परसेंट का गैप है? इस प्राइस से इस प्राइस के बीच में 50 परसेंट का गैप है। और 50 परसेंट का ग्रो क्या कोई कंपनी अपने आप हो जाएगी बिना प्रमोटर्स, बिना बड़े लोगों के हाथों में आए हुए? तो कभी नहीं हो सकता। और फिर से आपको ये उसी प्राइस रेंज पर देखने को मिल रहा है। अगर हम देखें यहाँ पे ध्यान से समझें तो क्या ये कंपनी उसी प्राइस रेंज पर देखने को मिल रही है? अभी इस प्राइस रेंज पर है, तो अगर यहाँ से ग्रो होती है, क्योंकि दोबारा इस रेंज पे कंपनी कभी आई नहीं थी, यहाँ से ग्रो हुई जब, तो इस रेंज पर वो नहीं आई थी। लेकिन अगर इस रेंज पे आते हुए देखने को, अगर आपको इस रेंज पर आते हुए दिखाई देती है तो कितना नीचे कंपनी आ सकती है इस प्राइस रेंज से, अगर हम लोग ध्यान से देखें तो यहाँ से कितना नीचे आ सकता है, तो यहाँ से नीचे जो आने का चांस है लगभग 15 से 16 परसेंट का है। यानी इस कंपनी को आप बाई करिए, देखिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन मैं तो इसको ऐसे ही बाई करूंगा। मैं अपनी बात बता रहा हूं कि 599 वाली जो प्राइस है यानी छह सौ रुपए, आप इसको छह सौ रुपया मान लीजिए, छह सौ रुपए के प्राइस तक अगर ये आएगा तो 100 परसेंट मैं अपना बल्क में जो पैसा होगा वो लगा दूंगा। क्योंकि एक वी टू करके एक टेक्निकल एनालिसिस है कि अगर कोई कंपनी लगातार डेली कैंडल चार्ट पे कुछ दिनों में ही बिना रेड कैंडल के अगर 50 परसेंट का ग्रो दिखा देती है, 20 परसेंट से प्लस ग्रो दिखा देता है, तो अगर फिर से वो अगर उसी रेंज में आएगा, इसी रेंज में आपको देखने को मिलेगा, तो फिर से ये रेंज आपको अचानक देखने को मिलेगा, यानी लगभग 100 दिन के अंदर अंदर आपको फिर से ये रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो मैं आपको टेक्निकल एनालिसिस का बहुत ज़्यादा ज्ञान न देते हुए बस मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि अभी ये जिस रेंज पे, जिस प्राइस रेंज पर मिल रहा है, ये प्राइस रेंज आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव मेरे को देखने को लग रहा है। और मैं ये भी मान के चल रहा हूं कि यहाँ नीचे जो जा सकता है तो कितना नीचे जा सकता है, तो मैं ये पहले से मान के चल रहा हूं कि यहाँ से पंद्रह परसेंट, सोलह परसेंट का जो रेंज है वो नीचे की तरफ भी देखने को मिल सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि कंपनी जब गिरती है और जब प्रमोटर होते हैं वो अपने अपने तरीके से चीज़ों को चलाते हैं। तो मैं इसको 600 के रेंज तक अगर ये नीचे आता है तो भी मैं इसको क्या करूंगा, बाई करूंगा। जितना नीचे आएगा मेरे स्टॉक, मेरे स्टिक्स जो है वो उतना ज़्यादा बढ़ते जाएंगे। तो अगर ये 600 के रेट तक आता है या प्रेजेंट टाइम में अभी जहां है वहीं से घूम जाता है और अपने टॉप को दो सालों में भी जनरेट करता है, ठीक है, जो उसने टॉप बनाया था वो दो सालों में भी बनाता है, तो लगभग आपको 175 परसेंट का रिटर्न मिलेगा आने वाले दो सालों में।
अगर ये दो साल में बनाता है तब की बात है, जबकि इतना टाइम नहीं लगना चाहिए, साल डेढ़ साल के अंदर अंदर आपको ये फिर से उसी रेंज पे देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर वो और नीचे आता है, इस रेंज पे भी आ जाता है अगर, तो ये मेरे ऐसा आना नहीं चाहिए, लेकिन अगर आ जाता है तो भी आप अगर इसको उस टाइम तक होल्ड करते हैं और तब आप इसको बाई करते हैं तो लगभग 200% का रिटर्न देखने को मिलता है। तो अगर 200% का रिटर्न ये कंपनी दो सालों में जनरेट करती है, यानी दो सालों में कंपनी आपको 200% का रिटर्न भी देती है, तो भी आपको 100% का ईयरली रिटर्न देखने को मिलता है, जो कि कहीं से भी खराब नहीं है ऐसी कंपनियों में जिसका प्रोडक्ट आप जाके खुद भी चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो टेक्निकल और फंडामेंटल दोनों तरीके से कंपनी प्रेजेंट टाइम में बाइंग वाली जोन में है। अब ये आप अपने ड्यू डिलीजेंस से समझ के इन्वेस्ट करिए और अपने पैसे को जनरेट करिए। ऐसे ही लगातार अच्छे वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें। वीडियो सभी लोग देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को सब्सक्राइब करें ताकि जैसे ही न्यू वीडियो, आ, मैं आपको अपलोड करूं तो आपको तुरंत वो मिल जाए और उसका बेनिफिट आप उससे उठा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you, thank you so much.